नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Jasmeet Ahluwalia और इस वीडियो में हम बात करेंगे कि hernia operation के बाद कैसी डाइट लेनी चाहिए। वेल, इस डाइट के दो एस्पेक्ट हैं। पहला एस्पेक्ट है कि वो डाइट जो ऑपरेशन के पहले कुछ दिनों में लेनी चाहिए ताकि आपकी रिकवरी अच्छी हो, और एक लॉन्ग टर्म डाइट है ताकि आपकी hernia दोबारा होने का रेकरेंस कम हो। किसी भी ऑपरेशन के पहले कुछ दिनों में आपकी डाइजेशन कुछ कम रहती है क्योंकि ऑपरेशन की वजह से बॉडी को रिकवर होने में टाइम लगता है। ऑपरेशन के बाद हम कुछ दवाइयाँ देते हैं जिनसे डाइजेशन में फ़र्क पड़ता है और डिपेंडिंग अपॉन पेशेंट की एज कैसी है उस पर भी रिकवरी का डिफरेंस पड़ता है। तो ऑपरेशन वाले दिन शाम को हम यूजुअली रिकमेंड करते हैं कि पेशेंट लिक्विड डाइट लें, जैसे पानी, नारियल पानी, सूप्स ऐसे। और नेक्स्ट डे मॉर्निंग अगर वो कंफर्टेबल हैं तो हम सेमी सॉलिड डाइट देते हैं, जैसे कि खिचड़ी, दलिया, चाय के साथ बिस्किट, ब्रेड, ऐसी चीज़ें। इसके बाद आप धीरे धीरे अपनी डाइट पे नॉर्मल वापस आ सकते हैं, डिपेंडिंग अपॉन कि आपको खाना किस तरह से पच रहा है। बहुत सारे लोगों में दो चार दिनों में ही पेशेंट्स नॉर्मल डाइट पे वापस आ जाते हैं। जैसे ऑपरेशन से अगले से अगले दिन हम यूजुअली उन्हें इनकरेज करते हैं कि आप चपाती खाना शुरू कीजिए। चपाती में ऑयल ना हो और जो सब्ज़ी लें उसमें भी ऑयल कम हो, मिर्च मसाले थोड़े कम हो, because operation के बाद दी जाने वाली दवाइयों से और ऑपरेशन की वजह से भी आपके एसिडिटी होने का चांसेस ज़्यादा रहता है और इसीलिए हम बोलते हैं कि पहले खाना कुछ दिनों के लिए ब्लैंड रखें। सो जैसे जैसे आपको ये खाना डाइजेस्ट होने लगेगा, धीरे धीरे इसको क्वांटिटी बढ़ाकर अपने नॉर्मल डाइट पे वापस आ सकते हैं। कुछ लोग दो चार दिनों में ही नॉर्मल डाइट पे वापस आ जाते हैं और कुछ लोगों को हो सकता है कि टू टू थ्री वीक्स लगे अपनी नॉर्मल डाइट पे वापस आने के लिए। लेकिन ध्यान रखिए कि अगर आप ये हल्का खाना बहुत दिनों तक खाते रहेंगे तो इससे कई तरह की प्रॉब्लम्स आ सकती हैं। आपको वीकनेस हो सकती है, कॉन्स्टिपेशन हो सकती है, because bland और सिंपल खाने में फाइबर की कंटेंट कम रहती है। सो कोशिश कीजिए कि जितना जल्दी आप नॉर्मल अपनी डाइट पे वापस आ सकते हैं उस पर वापस आ जाइए। सेकेंड एस्पेक्ट है कि लॉन्ग टर्म में कैसा खाना लें जिसमें कि आपका hernia की रेकरेंस कम रहे। वेल, इसमें आप खाने के साथ साथ अच्छी नरिशमेंट लीजिए, जैसे कि fresh fruits, green leafy vegetables, ताकि आपकी बॉडी को नरिशमेंट अच्छी रखे, और प्रोटीन की क्वांटिटी भी कुछ ज़्यादा रखिए ताकि आपका मसल मास अच्छा रहे और hernia को दोबारा होने का रेकरेंस कम रहे। इसके साथ स्पेसिफिकली वो खाना अवॉइड करना है जिस पे कि hernia पे ऊपर जोर पड़ता है। ये पहले कुछ महीनों में बहुत इंपॉर्टेंट है, यानी कि ऐसा कोई भी खाना जिससे आपको खांसी हो, आपको कॉन्स्टिपेशन हो, इस चीज़ को अवॉइड करना है। और किसी भी तरीके से अगर आपको यूरिन करने में दिक्कत हो रही है तो उसका भी इलाज करवाना है। कॉन्स्टिपेशन का कारण होते हैं कम फाइबर वाले खाना और कम लिक्विड इंटेक लेना, यानी कि अगर आप फ्रूट ले रहे हैं तो उसको विद छिलका लीजिए, जैसे एप्पल लेना है तो उसे विद छिलका लीजिए। फ्रूट जूस के बजाय होल फ्रूट लीजिए। फाइबर रोटी में आप आटा जो यूज़ कर रहे हैं वो बहुत ज़्यादा रिफाइंड ना हो, यानी बहुत वाइट ना हो, उसमें फाइबर कंटेंट ज़्यादा रहे। मिक्स्ड मिलेट्स यूज़ कर सकते हैं।
ताकि आपकी क्वांटिटी ऑफ फाइबर हमेशा अच्छी रहे। और लिक्विड इंटेक को बढ़ाए रखिए। सिंपल पानी के अलावा आप और लिक्विड्स भी ले सकते हैं, जैसे नींबू पानी, प्रॉपर लस्सी, आ, किसी और फॉर्म में, जूसेस में, सूप्स में, जिससे कि ओवरऑल लिक्विड इंटेक आपका बॉडी का अच्छा रहे और स्टूल्स आपके सॉफ्ट रहे। हाई प्रोटीन डाइट लेने के लिए अगर आप नॉन वेज खाते हैं तो हर तरह के नॉन वेजेस जैसे चिकन, एग का वाइट हिस्सा, फिश, इन सब में प्रोटीन बहुत अच्छी होती है, तो इन सब चीज़ों का इंटेक थोड़ा बढ़ाइए। और अगर आप नॉन वेज नहीं लेते, सिर्फ वेजिटेरियन हैं, तो पल्सेस यानी कि जो रूटीन दालें हैं, बीन्स, राजमा, चने, इन सब में प्रोटीन अच्छी रहती है। और इसके अलावा सोयाबीन के हर तरह के प्रोडक्ट्स भी आप यूज़ कर सकते हैं। इन सब में प्रोटीन कंटेंट ज़्यादा अच्छी होने की वजह से आपका मसल मास अच्छा रहेगा और हर्निया दोबारा होने का रिस्क कम होता रहेगा। इसके अलावा अगर आप अल्कोहल या स्मोकिंग यूज़ कर रहे हैं तो उसको अभी कम कर दीजिए या बंद कर दीजिए, बिकॉज इन सब से भी आपको हर्निया होने का रिस्क थोड़ा बढ़ता है। बॉडी को नरिशमेंट कम मिलती है और स्पेशली स्मोकिंग से मसल वीकनेस होती है, कफ होती है और इससे भी हर्निया की रिकवरी में काफ़ी फ़र्क पड़ता है। देन वो खाना जिससे खांसी हो रही है, जैसे कि खट्टा खाना, अचार, सर्दियों में लोग मूंगफली खाते हैं, उससे भी खांसी होने का डर रहता है। ऐसी कोई भी चीज़ जो आपको लगता है कि आपको उससे कफ हो सकती है, उसे अवॉइड कीजिए। स्टूल सॉफ्ट रहेंगे, खांसी नहीं होगी, यूरिन का प्रेशर नहीं होगा, तो हर्निया के ऊपर जोर नहीं पड़ेगा। और पहले कुछ महीने हर्निया की हीलिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, क्योंकि जो जाली बिठाई गई है उसे बॉडी के साथ जुड़ने में कुछ टाइम लगता है और ये टाइम दो से छः महीने का हो सकता है। देन अगर आपको यूरिन की प्रॉब्लम है तो उसके लिए डॉक्टर को मिलिए। बहुत सारे hernias old age elderly males में होते हैं, जिसमें प्रोस्टेट की वजह से यूरिन की रुकावट रहती है। और ऐसे केसेस में भी अगर आपको लग रहा है कि आफ्टर ऑपरेशन यूरिन पास करने में आपको ज़ोर लग रहा है तो डॉक्टर को मिलकर उसकी आप मेडिसिन स्टार्ट कर सकते हैं और उसे भी रिलीव कीजिए। सो आई होप कि वीडियो देखकर आपको आइडिया लगा होगा कि हर्निया के बाद अपनी डाइट कैसे रखनी चाहिए और आप एक अच्छी रिकवरी कर पाएंगे। Thank you.